नमस्कार, मैं हूं Suman Kumar, TV nine Bharatvarsh digital में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, दिल्ली नगर निगम का चुनाव हमारे आपके बिल्कुल सामने है। आज आखिरी तारीख नॉमिनेशन का। इस वक्त मैं जहां हूं, मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे ये लेडीज़, और ख़ासकर मैं आ, इनसे रूबरू ऐसे करवाता हूं कि हम जिस समाज की बात करते हैं, दिल्ली की समाज की बात करते हैं, मुस्लिम समाज की बात करते हैं, ये महिलाएं आपको जो दिख रही हैं ये intellectual lead
No no, it is all inclusive.
All. तो इसमें आप जिनको देख रहे हैं कि हम जब बुर्का की बात, तमाम सारी दूसरी बातें, उन मसलों पे नहीं जाइए, जब हम इंटेलेक्चुअलिटी की बात करते हैं और दिल्ली की बात करते हैं, तो दिल्ली के लिए इनके जहन में क्या होता है। सबसे पहले हम फरहाद सूरी जो दिल्ली के मेयर रहे हैं, जिस एमसीडी को इस बार तीनों को मिलाकर एक किया गया, शुरुआत में उस वक्त यही फरहाद साहब हैं जब दिल्ली के मेयर हुआ करते थे, और हमने दिल्ली के बहुत तरीके से वहाँ, उस शब्द का इस्तेमाल नहीं करूँगा, उस तरीके से फरहाद साहब का एक अलग जलवा रहा। इस बार भी फरहाद साहब आप खड़े हुए हैं। सबसे पहले मुबारक, क्योंकि आप इस बार जो है आप फिर से एक कांग्रेस के नेता के तौर पे, कद्दावर नेता के तौर पे शुरुआत आपने अलग अलग तरीके की पॉलिटिक्स की, फिर इस बार इस बार खड़े हुए, क्योंकि जिस बार हम समझ रहे हैं कांग्रेस स्थिति बहुत बेहतर नहीं है, ऐसा माना जाता है।
शुक्रिया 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 शुक्रिया।
कई नेता जो हैं जी
अभी जवाब नहीं, अभी जवाब दूं या जब आप जब आपके सवाल खत्म हो जाएंगे।
जवाब आप शुरू करिए आप। जी
देखिए, पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूंगा। ये एक परसेप्शन बनाया है जिसमें माफ़ करना आपकी बिरादरी का भी बड़ा रोल है कि कांग्रेस कमज़ोर है। ऐसा नहीं है, कांग्रेस कमज़ोर नहीं है।
जी
और ज़मीनी परसेप्शन और ज़मीनी हकीकत में बहुत फ़र्क होता है।
जी
आप जाइए अवाम से मिलिए, और ये इलेक्शन पर्सनल इलेक्शन होता है।
अच्छा
आप जिस इलाके से लड़ना चाहते हैं, जहाँ की नुमाइंदगी करना चाहते हैं, अगर आपका लोगों से रैपो है, अब रैपो आपका कैसे बनता है?
जी जी हाँ।
रैपो आपका ऐसा बनता है कि आप अवेलेबल हैं लोगों के लिए नहीं, और फिर आप काम करते हैं नहीं करते, आपकी जुबान कैसी है, आप लोगों का एहतराम करते हैं नहीं करते।
है ये बिल्कुल बिल्कुल
तो मुझे ऐसा नहीं लगता ये। और हिंदुस्तान की सियासत अब बहुत बदल गई है।
बिल्कुल
हिंदुस्तान में साइलेंट वोटर ज़बरदस्त नंबर्स में आ गया है।
अच्छा
अगर अगर जो आप कह रहे हैं कि कांग्रेस कमज़ोर है, तो फिर आपके सारे सर्वे जो आप हर स्टेट में करते हैं वो क्यों नहीं ठीक होते? क्या परसेंटेज है आपकी सर्विस की ठीक होने की? और हमें रहती है मीडिया से शिकायत कि आप लोग हकीकत पेश ही नहीं करते।
बिल्कुल अच्छा,
आप हकीकत पेश नहीं करते, ग्राउंड रियलिटी अलग है। और मैं फिर कह रहा हूं,
उस हकीकत पेश करने के लिए हम आपके साथ सामने आएंगे।
नहीं, आप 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 पूछिए ना, आप पूछिए।
आपके यहाँ पर हैं
आपसे आपने मुझे फ़ोन किया और मैंने कहा साहब मैं जा रहा हूँ निज़ामुद्दीन वेस्ट में कुछ लेडीज़ को मिलने, और अगर मैं उनसे इजाज़त ले लूँगा, अगर उनको आपकी मौजूदगी से कोई मतलब वो ना हो तो आप तशरीफ ले आइए।
जी
So it was not something that we had pre decided and I have pre arranged, which happens very often in politics. You are free to ask people, you are.
Sir, आपके सामने अभी जो सबसे बड़ा मसला है, क्योंकि सामने अरविंद Kejriwal है जिसके सरकार है, वो फ्री पानी, बिजली, बस, तमाम सारी चीज़ें हैं। बीजेपी या ऊपर से लेकर नीचे आप देख ही रहे हैं, तो फाइट तो बहुत टफ है। इसलिए तीसरे ध्रुव को माना कांग्रेस को, और कांग्रेस में आपके ही बड़े बड़े नेता जो हैं वो मैदान छोड़ छोड़ के चले गए हैं। फरहाद सूरी इतने सीनियर पॉलिटिशियन होने के बाद यहाँ खड़े हैं, ये बड़ी बात है।
देखिए, Kejriwal साहब का यूएसपी का क्या रहा है, आजकल वो उसके बारे में बात नहीं करते।
जी
वो दो चीज़ों का एजेंडा लेके निकले थे और ये कहा था कि साहब हमारा एजुकेशन मॉडल सबसे बढ़िया है और हमारा हेल्थ मॉडल।
जी मोहल्ला क्लिनिक,
जब कोविड आया, अगर मोहल्ला क्लिनिक्स इतनी कामयाब थी तो उनको उस वक्त लोगों के काम आना चाहिए था। सारी मोहल्ला क्लिनिक क्यों बंद कर दी? पूछे ना, सारी मोहल्ला क्लिनिक क्यों?
बिल्कुल।
और मैं आपसे दावे से कह रहा हूं, दिल्ली में एक कॉलेज नया खुल गया, आप बता दो, आपको पता हो तो आप बता दो, मैं कम।
यूनिवर्सिटीज काफ़ी खुले हैं, वो टेक्निकल यूनिवर्सिटी जी,
वो डीम्ड यूनिवर्सिटीज है। अस्पताल कितने नए बने बता दीजिए। कुछ नहीं, स्कूल बने हैं, स्कूल नहीं, मेरी सुन लीजिए, स्कूल को रंग पेंट अच्छी तरह किया है, अच्छी बात है, मतलब एक एम्बियंस अगर अच्छी होती है तो बच्चे का स्कूल में जाने का दिल करता है।
बिल्डिंग्स नहीं है जी
दो चार कमरे ज़्यादा डाल दिए, अस्पताल नए नहीं बने, कुछ बेड्स ऐड कर दिए और लोगों से झूठ कहा कि मैंने इतने बना दिए। वही शख्स है जिसने ये कहा था कि मैं शीला दीक्षित को सौ दिनों में जेल भेज दूंगा, कहा था।
जी।
और
फिर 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 मैं आप, आप पे आऊँगा, क्योंकि अब हम पॉलिटिकल नहीं बल्कि आम महिलाओं की बात कर लेते हैं कि एक इंटेलेक्चुअल क्लास आखिर उसको दिल्ली में क्या चाहिए। नगर निगम, आप जानते हैं कि ये जो मसला है वो ज़मीनी मसला है, ये हर एक दिन या दूसरे दिन के जो मसले हैं वो आप लोग, क्योंकि नगर निगम का चुनाव है, तो आप लोगों के जहन में क्या होता है, वोट डालने से पहले क्या सोचते हैं?
हाँ, सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि कौन खड़ा हुआ है, क्या इसके अंदर इंसानियत है, क्या वो हमें वो हमारा मकाम देगा जो हमारे पास अल्लाह ने दे रखा है। क्या हमारे ये रोज़गारी बेरोज़गारी, ये तो आप लोगों का मसला है, ये हमारा मसला नहीं है।
ये तो हाँ,
हमारा मसला ये है कि बस हमें वो मकाम दिया जाए जो हमारा है, और हमारे पास एक अच्छा मुखलिस इंसान है, एक
जो आपकी समस्याओं को समझे,
जी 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 हमारे समझे। और मुझे लगता है कि मतलब ये कहने वाली बात नहीं कि आज फराज साहब मेरे पास बैठे हुए हैं तो मैं उनका उनको बारे में कुछ बोलूँ। ये हकीकत है कि आज से 22 साल पहले हमारी एंट्री निज़ामुद्दीन में हुई थी, हमने यहाँ लिया था।
हाँ,
तो उस टाइम जो हमारी ईद आई, ईद की खुशी होती है, तो उस टाइम हमारे पास वो मुझे नहीं जानते थे, हम उनको नहीं जानते थे, हमने उनको वोट नहीं दिया था, उन्होंने हमसे नहीं मांगा था। तो हमारा ईद पर एक लड्डू का बॉक्स आया।
अच्छा
अरे जो मैंने कहा खा कर देखा तो बड़े टेस्टी। मैंने अपनी में से पूछा ये कहाँ से आए, तो उन्होंने कहा यहाँ पर कि जो एमएलए साहब हैं या काउंसलर साहब थे शायद उस टाइम, उन्होंने भेजे हैं। तो वो दिन से, उस दिन से आज तक ये वक्त आ गया है, हमें वो लड्डू आज भी ईद पर ईद से ज़्यादा खुशी होती है जो वो लड्डू आते हैं। तो ये एक इंसानियत है, मोहब्बत है, अखलाक है जो आज हमें मिल रहा है।
अच्छा,
और हम ये दुआ करते हैं कि हमारे लीडर ऐसे ही इंसानियत और मोहब्बत, प्यार, इज्जत हम सबको देते देते रहें, और वो मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह।
वो ज़्यादा ज़रूरी। आ देखिए, यहाँ सामने बसें भी फ्री में मिल रही हैं, पानी भी फ्री में है, बिजली भी फ्री में है, तो उसमें इंसान ज़्यादा तवज्जो रखता है, ये ये भी मसले होते हैं।
ये भी मसले होते हैं मगर सबसे ज़्यादा इंसानियत है।
सबसे ज़्यादा इंसान वो पहले आप लोग फोकस उसको करते हैं कि हमारे आसपास कौन रहता है, कैसे उसमें शामिल होता है।
जी। जी।
आप बिल्कुल पीछे देखिए, क्योंकि हम जब भी इस तरह की बातें करते हैं तो हम कहते हैं कि ये बुर्का नशी हैं और बात ही नहीं करती, जबकि इस इंटेलेक्चुअल क्लास की हम बात करते हैं, ये पढ़ पढ़ी लिखी जो महिलाएं हैं वो घर को, देश को और समाज को बहुत आगे लिए चली जा रही हैं। इनके जहन में क्या है वही मैं, आप लोग कभी इस, इस बारे में सोचते होंगे कि हम वोट किसको दें, कैसे दें, आपके जहन में क्या होता है? और क्योंकि नगर निगम का यह चुनाव है तो इस वक्त क्या आपके जहन में चल रहा है?
नहीं, इस नगर निगम का जो मेन कॉन्सेप्ट ये है कि जो हमारे एरिया में सही काम कर सके तो हम उसी को वोट देना चाहेंगे जो हमारे एरिया में सही काम करेंगे।
सही करो।
इससे पहले जो जो जिनके हम इसमें यहाँ पर आए हैं, जिसके सुनने आए हैं, इससे पहले ये इस उसमें नहीं थे, लेकिन उन्होंने काम तो करे हैं, तो हम उसी को क्यों ना ऊपर लाएं जो काम कर रहा है, उसको क्यों लाएं जो काम ही नहीं कर रहा है, जो हमारे रोड्स बिल्डअप नहीं कर रहा है, जो हमारे लिए और साफ़ सफाई के लिए नहीं कर रहा है।
अच्छा अच्छा, साफ सफाई या
अब हम क्या देखते हैं कि जो मेन एरियाज़ हैं उसमें तो साफ़ सफाइयाँ होती हैं, लेकिन जो पिछड़े एरियाज़ हैं उसमें तो साफ़ सफाइयाँ नहीं होती, या फिर जो बच्चों के लिए पार्क्स मेंटेन कर रहा है तो वो ज़्यादा ज़रूरी है, और जो
हाँ, अच्छा, ज़्यादा ज़रूरी है
सिक्योरिटी।
प्रोटेक्शन दे रहा है।
सिक्योरिटी। अच्छा, तो सिक्योरिटी पे इन्होंने बात करी है, सिक्योरिटी को लेकर आप लोग कितने हैं, आप लोगों के जहन में क्या होता है, कैसा दिल्ली सुरक्षित है या नहीं है?
हमारे एरिया।
अच्छा बताइए। हाँ, मैं पकड़ रहा हूँ, मैं पकड़ रहा हूँ। हाँ
देखिए, सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि मुझे इस प्लेटफॉर्म पे कुछ बोलने को मिला। मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगी कि हमारी कॉलोनी में करप्शन बहुत बढ़ रहा है।
जी, अच्छा
हम लोग अपने घरों में भी सेफ़ नहीं है, सिक्योरिटी बिल्कुल नहीं है। सिक्योरिटी कॉलोनी तो छोड़िए, वो सड़कें छोड़िए, हम अपने घरों में भी सेफ नहीं हैं। मेरे बेटे को बेकसूर बस्ती के गुंडों ने मारा आके।
अच्छा,
जी, मैं इसके लिए मेरे हस्बैंड ने मुझे रोक दिया कि कोई शिकायत नहीं करनी है, पुलिस तक मैं कंप्लेन नहीं कराई। क्यों कि नस्लें दर नस्लें दुश्मनियाँ चलेंगी। आज हम चार को मारे आएंगे, वो चार हमें मार जाएंगे आके। इस वजह से हमारा मुंह बंद कर दिया गया। तो मैं चाहती हूँ कि फराज सूरी साहब, आप बहुत, आपकी बहुत तारीफ़ें सुनी हैं, आपने हमेशा हम लोगों के लिए काम किया है। तो मैं चाहती हूँ कि सिक्योरिटी के लिए आप कोई एक्शन लें।
तो ये भी उनके जहन में होना चाहिए।
मैं उसको वोट देना चाहती हूँ जो वो काम करता है। Only because people talk, they don't work, but he really works. I have seen him, his work also, and God bless him. He is the best.
तो एक पॉलिटिशियन के लिए सबसे बड़ी बात होती है, उनके चेहरे के सामने नहीं, उनके पीछे भी कहिए। तो देखिए, चुनाव है और चुनाव में बहुत सारी चीज़ें निकल के आती है। अब देखना ये होगा कि इनका रुख ऐसे ही बना रहे और ये वाकई में, ये तो सिर्फ एक पॉकेट की हम बात करते हैं, देश के अलग अलग, देश की राजधानी के अलग अलग हिस्से में हम जाएंगे, वहाँ भी बताएंगे कि वहाँ लोगों का रुख क्या है, वो क्या क्या सोचते हैं। कैमरामैन सर्वेश के साथ मैं सुमन कुमार, TV9 Bharatvarsh के लिए।